तो दोस्तों यही है मेरा सेटाप वाला रूम इधर कुछ पेन और कोपी और किताब है कौन क्लास में पढ़ती हो तुम आड़ी बाड़ी में और इधर कुछ अलवारी पे भी किताब और कोपी रखे हुए हैं कि हलो प्यारे भाई यहां बैनों कैसे हैं आप लोग मस्त होंगे बोलते एक दम जकास दोस्तों आप लोग का स्वागत हैं फिर से इस नए वीडियो में जिसमें आप उन बात करेगा अपने स्टेडी सेटप की जहां पर मैं पढ़ता हूं वहां कि मैं फुल लूकेशन बतान वाला हूं दोस्तों आप लोग का बहुत कमेंट आ रहा थे कि भाई आप चौंकी के नीचे पढ़ते हो कहां पढ़ते हो क्या करते हो सब बता तो आप लोग को बताने वाला हूं आज मैं इस वीडियो में फूल जानकारी दोंगा मेरा कॉंटेंट क्या मेरा सेटप कैसा है तो बने रहे आज की इस वीडियो में चली दोस्तों वमें चलते हैं जहां पर मैं पड़ता हो और जहां मेरा सेटप है तो आप फाईलिस दोस्तों हम उस रूम के बाहर आ चुके हैं तो बाहर कर नाजरा कुछ इस तरह से हैं देख सकते हैं आप लोग तो चलिए दोस्तों इस रूम में चालते हैं और आप लोग को दिखाते हैं अपना सेट अप कैसा है मेरा सेट अप तो हम लोग उस रूम में आ चुके हैं दो उस तो देख सकते हैं आप लोग इधर किस तरह कना जा रहा है इदर कुछ इस तरह कना जा रहा है नीचे फ्लो को बैक साइड से दिखाता हूं तो दोस्तों यही है मेरा सेट अप आप वाला रूम देख सकते हैं आप लोग इधर किस तरह कना जा रहा है और कैसा सेट अप है मेरा कमेटमेंट जरूर बताईएगा इधर कुछ पेन और कोपी और किताब है इधर से देख सकते हैं आप लोग उधर मेरकरी लगाए हुए है चूनी लाइट बगेरा भी है यहीं पर मैं पढ़ता हूँ और यहीं मैं सोता भी हूँ एक एस्पिरेट के लिए यहीं सब कुछ है बाहर से आप लोगों को दिखाता हूँ मैं अपना सेट अप देख सकते हैं मेरे छोटी सिस्टर है जो कि अभी पढ़ रही है और इधर कुछ अलवारी पे भी किताब और कॉपी रखे हुए हैं इधर से कुछ अलग हिना जारा लग रहा है भाई कमेंट में जरूर बताएगा आप लोगों को मेरा सेट अप कैसा लगा और आप लोगों का सेट अप कैसा है तो दोस्तों कैसा लगा मेरा सेट अप वाला रूम अगर अच्छा लगा तो लाइक करें सेयर करें और कमेंट कर लेट अबता के लिए बाइ